मैं कुमार जयसर, CHAMPARAN IAS पटना। आज हम लोग प्राचीन भारत में दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे और वो है ताम्र-पाषाण काल, अर्थात तांबा और पत्थर का मिला जुला काल जो है इसमें डिस्कस करेंगे। नवपाषाण काल के बाद मानव के द्वारा तांबे धातु का खोज कर लिया गया था। अब वे अपना औजार पत्थर और तांबे को मिलाकर बनाते थे, इसलिए इस काल को ताम्र-पाषाण काल, इंग्लिश में इसको Chalcolithic Age भी कहा गया है। इसका जो काल निर्धारित किया गया है इतिहासकारों के द्वारा वो है 1800 बीसी से 800 बीसी के आसपास। धातुओं में मानव सबसे पहले तांबे का ही प्रयोग किया था। भारत में ताम्र-पाषाण सभ्यता के निम्नलिखित क्षेत्र चिन्हित किए गए हैं, उसको हम लोग देख सकते हैं। पश्चिमी मध्य प्रदेश में नौदा टोली, ऐरन्य, मालवा, कैथा। राजस्थान में आकर देखते हैं आहार, गिलुंद। अब आहार के बारे में थोड़ा जानिए। आहार का प्राचीन नाम ताम्बवती था, अर्थात तांबे का स्थान। और हम लोग ऐसे भी जानते हैं कि तांबा खेतरी से मिला था राजस्थान में। पश्चिमी महाराष्ट्र में नासिक, प्रकाश, पुणे के समीप प्रकाश एक स्थान है, इनाम गांव, जोरबे, दैमाबाद, नेवासा, ये सभी जो है महाराष्ट्र में अहमदनगर के समीप है। लास्ट वाला जो दैमाबाद है, नेवासा है ये। सारण जिला जो बिहार में है, जिसको हम लोग छपरा कहते हैं, चिरांद नामक स्थान से नवपाषाण काल की संस्कृति के साथ साथ ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति के अवशेष भी यहाँ मिले हैं। नोट करके लिखा गया है, देखिए, नौदा टोली नर्मदा नदी के तट पर है, से तांबे एवं कांस की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। नोट एक और है, आहार से निर्माण कार्य के साक्ष्य मिले हैं। निर्माण कार्य का मतलब गृह, घर वगैरह का बनाना। इसके अलावा यहाँ से तंदूर मालूम है, रोटी वगैरह, चावल और बाजरे की खेती के साक्ष्य मिले हैं।
दक्षिण पूर्वी राजस्थान की संस्कृति आहार संस्कृति कहलाती थी। याद रखना, नोट याद करना है इसको। दक्षिण पूर्वी राजस्थान की जो संस्कृति है वो आहार संस्कृति कहलाती थी। यहाँ से तांबे की अंगूठियां, चूड़ियां, चाकू, कुल्हाड़ी इत्यादि प्राप्त हुए हैं। चित्रित भांड के अवशेष ताम्रपाषाण काल में मिलते हैं। ताम्रपाषाण काल के लोग मातृदेवी की पूजा करते थे। ताम्रपाषाण काल के स्थलों में अग्निकुंड बड़ी संख्या में मिले हैं। अर्थात हम लोग कह सकते हैं कि ये साक्ष्य अग्नि पूजा व्यापक रूप से होता था, इसलिए अग्निकुंड मिला है। आगे फिर हम लोग देखेंगे मालवा संस्कृति के प्रमुख स्थलों में नौदा टोली, नागदा, ऐरन आदि मुख्य स्थल हैं। मालवा जो मध्य प्रदेश का क्षेत्र है, वहां पे नौदा टोली, नागदा और ऐरन आदि प्रमुख स्थल। जोरबे संस्कृति के प्रमुख स्थल इनाम गांव, दैमाबाद एवं प्रकाश है, अर्थात ये महाराष्ट्र में है। जोरबे संस्कृति का संबंध कहाँ से? महाराष्ट्र से। इनाम गांव में यह संस्कृति 700 ईसा पूर्व तक विद्यमान रही है। इस संस्कृति की एक प्रमुख विशेषता है टोंटीदार बर्तन, यानी उसमें टोंटी लगा हुआ। जोरबे संस्कृति का मुख्य व्यवसाय खेती और पशुपालन था। यहाँ के लोग शिकार भी करते थे और मछली भी पकड़ते थे। वस्तु विनिमय के द्वारा लोग व्यापार किया करते थे। इस संस्कृति के लोग सोने के आभूषणों का प्रयोग किया करते थे। जोरबे संस्कृति के लोग लाल एवं काले मृदभांडों का उपयोग करते थे। जोरबे संस्कृति के स्थल दैमाबाद से तांबे की निम्नलिखित वस्तुएं प्राप्त हुई है। हाथी, गैंडे, रथ चलाते मनुष्य, सांड। नोट करके लिखा गया है, भीषण सूखा या सुखाड़ पड़ने से ताम्रपाषाण संस्कृति का अंत हो गया। अर्थात जो अभी हम लोग ताम्रपाषाण संस्कृति का वीडियो देखे हैं, ये अंत कैसे हुआ? तो भीषण सूखा पड़ने से हो गया। और आज का ये चैप्टर छोटा सा चैप्टर है, समाप्त होता है। मैं कुमार जयसर।